तो ही गाइज वेलकम एक टोड़े आवार नियो वीडियो तो गाइज इस वीडियो में आज हम अन्वॉक्सिंग कर रहे हैं एक नए पैकिट की जो मुझे रिसीव हो रहा है आज वो भी मिंत्रा से हाँ जी मैंने इसको मिंत्रा से ओरर किया था और क्या है तो चले पहले इसक तरीक है इसको करते हैं साइड में और यह वाव तो फिलिपकार्ट की कुछ खास पैक्जिंग रहती नहीं है आप सबी लोग अच्छी तरीके से जानते ही है कैसी पैक्जिंग है अगर आप फिलिपकार्ट या एमजोन से मिंत्रा से ओर्डर करते हैं कोई चीज तो आप लो कैसे इस्तमाल करना है और क्या कैसे फाइदे है यह आपको आज इस वीडियो में पता लगने वाले हैं तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ यह फॉर्मली कंपनी का है इसके ब्रेंड अमेज़े जो है वो सौरब घंगुली है यह 200 ग्राम का पैकिट है और इसका जो 180 रुपे में पड़ा है अब तो चलिए इसके सबसे पहले इंग्रीडियन्स बता देता हूँ इंग्रीडियन्स है इसमें चिया सीड ठीक है अब इसकी बता देता हूँ मैं नूट्रीशन बैलू साइद रहेगा 25 ग्राम पर 100 ग्राम आपको कितना नूट्रीशन मिल जाता ह है एनरजी मिलती है आपको 490 गडुरी हंडेट ग्राम में प्रॉटीन मिलता है 16.45 ग्राम कार्बोहाइड मिलते है 43.06 basically जीरो ग्राम टोटल सवहर मिलता है 0 टायट्री फाइबर मिलता है 33.4 ग्राम और टोटल रहा है इसका nutrition value और यह 100% natural है और formally काफी अच्छा brand है अब सबसे पहले मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि ये brand जो है काफी अच्छा है और market में काफी अच्छे product है इसके लेकिन एक कोई sponsorship video नहीं है इसको मैंने खुद अपने पैसे से खरीदा है chia seed healthy होता है बहुत healthy होता है आपको इसको इसको इस्तमाल करना चाहिए किसी भी company का कर लीजिए जरूरी नहीं है फार्मली का ही करें जो आपको budget पे हो जो आपको अच्छी लगे और जो आपको better result दे लेकिन मुझे ये फार्मली का अच्छा लगा तो मैंने इसको मगाया था इसी लिए में इसका आपको रिव्यू दे रहा हूं और देखें इस तरीके से चिया सीड होते हैं ठीक है और यह 100% natural है सोरा पर्षेंट प्रोटिंग कंटेंड रिच इन ओमेगा क्रिया इन फाइवर अब देखें सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं चिया सीड जो है वो हमारे पैट को कम करता है हमारे लीवर की चर्वी को कम करता है हमारी इसकिन मे ग्लो देता है ठीक है हमारे बालों के लिए अच्छा है हमारी आँकों के लिए अच्छा है हमारे लीवर और डाइजेशन सिस्टम के लिए बहुत अच्छा है आतों के लिए अच्छा है क्योंकि इसमें फाइवर है और यह आपके गैस और कब्ज को कम करता है ठीक है गैस पेट बहुत अच्छी तरीके से मौनिंग में किलीन होता है ठीक है अब आपको कबद नहीं बनेगी गैस नहीं बनेगी तो इससे आपका पेट बहुत स्मूत रहेगा और अच्छे से साफ होगा तो आप इसका इस्तमाल जरूर कीजिए ठीक है चिया सीड का बहुत ही अच्छ से बहुत ही अच्छे और लिबलिबे तरीके से हो जाएंगे देखने में बहुत ही सुन्दर भी लगेंगे और इसको पानी के साथ आप खाली पेट भी पी सकते हैं और साम को खाना खाने के बाद भी पी सकते हैं लेकिन मैं कहूंगा कि आम मौनिंग में एक टाइम जरूर पानी में भीगो के ठीक है बहुत ही है और आप इसकी यूटूब पे बहुत तरीके की रेश्पी दे सकते हैं तरह तरह से लोगों ने रेश्पी बना के भी इनका इस्तमाल किया है ठीक है लेकिन मैंने आपको ये रेश्पी नॉर्मल वाली बता दी जो सभी लोग आराम से आसानी से इस्तमाल कर सकते हैं पानी में और ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हैल्फुल होगी और हैल्दी भी होगी तो मेरे द्वारा देगे जानकारी आपको पसंद आई होगी पसंद आई हो तो फिलिज वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सस्क्राइब कर लेना आने वाली वीडियो में आप किस तरीके के रिव्यू वीडियो चाहते हैं वो भी कमेंड में बताईए और ये आपके पास ऐसा कोई प्रोडक्ट है जिसका आप रिव्यू करवाना चाहते हैं तो मुझे भेज दीजिए ठीक हैं फिर मिलते हैं किसी नेक्ट वीडियो में त प्रादेट